अखिलेश जी, भारतीय जनता पार्टी जब आप पर इल्ज़ाम लगाती है तो एक इल्ज़ाम और है, वो बहुत रिपीट करती है और उसी से फिर मेरे आगे के सवाल की पूर्व पीठिका तैयार होती है। वो ये कहते हैं, जैसे उनसे पूछा गया सरकारी भर्तियों को लेके, तो उन्होंने कहा जहाँ भी गड़बड़ हुई हमने जांच करवाई, मुकदमे करवाए, और फिर एक बात पे जोर देकर कहते हैं मुख्यमंत्री भी और भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष भी कि हमने कम से कम किसी खास जाति वर्ग को फ़ायदा पहुंचाने के लिए तो भर्तियां नहीं की। फिर वो उनके समर्थक हवाला देते हैं कि अनिल यादव मेरे ख्याल से यूपीपीसीएस के चेयरमैन थे, उस समय हाईकोर्ट में डीवाई चंद्रचूड़ जज हुआ करते थे, उस समय की उनकी टिप्पणियों का हवाला देते हैं, उस समय की जो जांच पड़ताल हुई, कार्रवाइयाँ हुई, उन सबको लेकर बात करते हैं। और ये सवाल मैं इसलिए भी पूछ रहा हूँ क्योंकि नौजवानों ने जो आपसे सवाल पूछे हैं उसमें सरकारी भर्तियों को लेकर वो आपसे भी बहुत सारे आश्वासन चाहते हैं अगर आप सत्ता में आए, तो हम उस सवाल पर भी आएंगे। मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि जैसे एक लॉ एंड ऑर्डर वाली बात हुई, एक प्रो मुस्लिम का जो नैरेटिव है जिसमें आपने हिटलर का जिक्र किया, जब मैं अखिलेश यादव की क्लोज कोटरी को देखता हूँ तो उसमें संजय लाठर हैं, आनंद भदौरिया हैं, अभिषेक मिश्रा हैं, सुनील साजन हैं, ऐसे कई लोग हैं, तो हर जाति वर्ग के लोग हैं। जब मैं आपकी ट्रेनिंग देखता हूँ तो आपकी धौलपुर की ट्रेनिंग है या मैसूर की ट्रेनिंग है, उस समय के जब मैं वाक़े पढ़ता हूँ तो वो एक अलग अखिलेश यादव की आइडेंटिटी दिखती है। एक आइडेंटिटी है जो प्रदेश की पॉलिटिक्स के कंटेक्स्ट में बनाई जाती है, जिसमें आपके सर नेम पे अतिरिक्त जोर दिया जाता है ब्रांडिंग के लिहाज से। How do you look at it?
देखिए, ये मुश्किल कोई भी पिछड़ा नेता अगर राजनीति करेगा उसको इन तमाम चीज़ों का सामना करना पड़ेगा।
जी।
और मैं इसी बात को एक बार और मैं जोड़ता हूँ बात।
जी।
मुझे अच्छी तरह याद है कि जिस समय नेताजी ने और अमर सिंह अंकल ने उस समय के पूर्व के राष्ट्रपति क्लिंटन को निमंत्रण दिया था कि वो लखनऊ में आएँ और एक कार्यक्रम में शामिल होने आएँ।
जी। जी।
उस समय जो विपक्ष की पार्टियां थीं उन्होंने नेताजी के खिलाफ तमाम वो पत्र लिखे कि ये अपराधी हैं, इनका डाकुओं से रिश्ता रहा है, इस तरह का पत्र लिख करके और ये कहा कि यहाँ पर अमेरिका के प्रेसिडेंट को नहीं आना चाहिए।
जी। ओके।
लेकिन मुझे खुशी है इस बात की कि प्रेसिडेंट जो थे वो आए और कार्यक्रम में शामिल हुए।
जी।
आप चौधरी चरण सिंह जी का इतिहास उठा करके देख लीजिए,
जी।
उनकी किताबों में देख लीजिए, जो भी पिछड़ा होगा उन्हें इस आरोप का सामना करना पड़ेगा।
जी। जी।
मेरे पास, मेरे ऊपर कोई मुकदमा नहीं है, मेरे आसपास कोई अपराधी नहीं रहता, मैं किसी माफिया से संपर्क नहीं रखता, लेकिन हमारे बाबा मुख्यमंत्री या भारतीय जनता पार्टी क्या आरोप लगाती है कि समाजवादी पार्टी में माफिया लोग हैं, अपराधियों को बढ़ाते हैं।
जी।
अभी कुछ दिन पहले एक माफिया क्रिकेट खेल रहे थे जौनपुर में,
धनंजय सिंह की बात कर रहे हैं आप?
बिल्कुल बात कर रहा हूं मैं उनकी, कैसे क्रिकेट खेल रहे थे, जिन पे पच्चीस हजार रुपए का इनाम हो, बिना डीएमएस पे क्रिकेट खेल लेंगे वो।
जी।
जेलों में खाना जा रहा है, बड़े बड़े टिफिन में खाना जा रहा है, कैसे जा रहा है खाना बिना टिफिन में? आप ये बताइए, जिस समय संजय चौहान लड़ रहे थे चुनाव चंदौली में, सब माफियाओं की मीटिंग किसने की?
जी।
सब माफियाओं की मीटिंग की गई।
ये बात संजय चौहान ने भी अपने इंटरव्यू में कही थी।
सब माफियाओं की मीटिंग किसने कराई? क्या भारतीय जनता पार्टी के नेता नहीं शामिल थे उसमें? और यही नहीं, आप पता करिए, पता करिए आप, मुख्यमंत्री किसी कारण जेल जा सकते हैं इंस्पेक्शन के लिए, किसी कारण और चीज।
किन माफियाओं की मीटिंग थी, कौन शामिल था? जी।
Uttar Pradesh के पहले मुख्यमंत्री होंगे किसी जेल में घंटा नहीं, एक घंटा नहीं, दो घंटा नहीं, तीन तीन घंटे रहे हैं।
किस जेल में?
आप जानकारी करिए, ये मैं आरोप लगा रहा हूं।
दर्शक जानना चाहेंगे ना, आप इतने प्रामाणिकता के साथ अपनी बात कह रहे हैं।
नहीं, मैं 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 देखिए, मैं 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 Lallantop को बड़ा अच्छा समझता हूं चैनल। मुझे उम्मीद है कि जो मैं बात कह रहा हूं उसकी जानकारी जरूर अपने दर्शकों को दिखाएंगे।
चलिए, मैं कैमरा बंद होने के बाद आपसे पूछ लूंगा ताकि पता हो जांच किस दिशा में करनी है।
तो तो इसलिए इसलिए हाँ इसलिए इसलिए मैं कहना चाहता हूं कि आज क्यों आरोप लगाते हैं?
जी।
क्योंकि मैंने एक्सप्रेस भी दी, लैपटॉप दी, मैं 18 लाख से ज़्यादा लैपटॉप बांटा हूं। दुनिया की one of the best company से लैपटॉप बांटे मैंने। एससीएल यहाँ पर ले आया हूँ ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट, जिसमें साढ़े पाँच हज़ार प्रोफेशनल्स काम कर रहे हैं। और दुख की बात मैं बताता हूँ आपको, मैं दुख की किससे हमें लड़ना है, द परसेप्शन से कैसे लड़ना है।
जी।
मैं एक दिन ऐसे ही मैं और राजेंद्र चौधरी जी चाय पीने चले गए एससीएल के सामने।
जी। अच्छा,
मैंने देखा वहाँ टाई लगा करके, और हाँ, मैं जब सरकार हमारी चली गई, उसके सेकंड जब बजट सरकार ने पास किया, उसके बाद मैं गया और एससीएल इंस्टीट्यूशन जो है उसके सामने एक चाय की दुकान थी।
ये 2017 के बाद की बात है? अच्छा। जी।
अचानक मैं और वो पहुंच गए और वहाँ जो बच्चे जो प्रोफेशनल्स खड़े थे चाय पीने लगा। मैंने पूछा कि ये एससीएल किसने बनाया है? सोचिए, टाई लगा के एक इंसान, 2 लाख से कम उसका वेतन नहीं होगा, वो कहता कि आपने नहीं बनाया, ये बीजेपी ने बनवाया है। मैंने कहा कमाल हो गया आपको। मैंने उसी समय चाय वाले से पूछा कि बताओ ये किसने एससीएल बनाया है? बोले एससीएल आपने बनवाया है। तो सोचिए, एक टाई लगाए, 2 लाख का जिसको वेतन मिल रहा हो, इससे ज़्यादा ही मिल रहा होगा पैकेज में, वो कह रहा है बीजेपी ने बनवाया एससीएल, लेकिन एक चाय वाला कह रहा है कि नहीं आपने बनाया।
जी। जी।
तो हमें कितनी बड़ी लड़ाई लड़नी है। और फिर ये बाबा मुख्यमंत्री साढ़े चार पाँच साल में Uttar Pradesh को कहाँ ले गए हैं?
जी।
जितने अच्छे काम थे सब बर्बाद कर दिए इन्होंने। इसलिए जानबूझ करके समाजवादियों पे ये आरोप लगाते हैं, ये परसेप्शन क्रिएट करते हैं। हमें तो बड़े पुलिस के अधिकारी बोलते हैं कि किसी घटना के बारे में जब जानकारी जो एसओ दे देता है वही डीजीपी बोलता है।
हम्म।
जो जानकारी एसओ दे देगा, आप एसपी सिटी से पूछ लीजिए, एसपी से पूछ लीजिए, डीआईजी से पूछ लेंगे, आप आप एडीजी से पूछेंगे, डीजीपी से पूछेंगे, उस घटना को वैसे ही बताएंगे। लेकिन बीजेपी भी कमाल की है, यहाँ झूठ ऊपर से चलता है और नीचे तक चलाते हैं। इसलिए झूठ बोलने वाली अगर कोई पार्टी है वो भारतीय जनता पार्टी है। और इसीलिए आपने देखा होगा कि इनके लोग दौड़ाए जा रहे हैं, भगाए जा रहे हैं, इनके लोग कूटे जा रहे हैं। सर्वे में तो जीत रहे हैं लेकिन जनता इन्हें कूट रही है।